हेलो एवरीवन, सो कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी बढ़िया होंगे। CUET के Application फॉर्म्स की डेट्स ओवर हो चुकी हैं एंड कल रात से IP university के जितने भी स्टूडेंट्स अप्लाई कर रहे हैं उनको भी परेशानी आ रही है, क्योंकि एक एग्जाम आप लोगों का ओवर हो चुका है Application फॉर्म और दूसरे के लिए हमें ऑब्वियस सी बात है टेंशन तो होगी, क्योंकि हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन होना ज़रूरी है और IP university काफ़ी सारे स्टूडेंट्स की फर्स्ट प्रायोरिटी होती है। तो यहाँ पे आप देखेंगे स्टूडेंट्स के मेरे पास जो कमेंट आए हैं वो बोला गया कि सर हमारा जो है अभी हमको शो नहीं कर रहा है कि जो न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन है वो नहीं शो कर रहा है, तो लास्ट डेट कब है Application फॉर्म फिल करने की। तो देखिए मैंने पहले भी बोला था जो टेक्निकल ग्लिचेस है ये आते रहते हैं एंड आप लोगों को पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। अभी जो आप लोगों का Application फॉर्म है ओपन रहेगा आप लोगों के लिए। काफ़ी स्टूडेंट्स जो बोल रहे हैं कि लास्ट डेट क्या है, वो थर्टी ऑफ अप्रैल आप लोगों की लास्ट डेट है। अब हुआ क्या था, जब IP university का पोर्टल स्टार्ट हुआ था स्टार्टिंग में, तो उस टाइम पे जो उन्होंने लास्ट डेट सेट करी थी वो थर्टी ऑफ मार्च करी थी और उस टाइम पे कुछ लिमिटेड कोर्सेज के जो है इन्होंने अपने Application फॉर्म निकाले थे, जैसे कि एलएलबी के लिए, एमबीए के लिए निकाले थे। और अब आप जाके देखेंगे तो वेबसाइट पे आपको न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन भी शो करेगा। जैसे आप यहाँ पे जा रहे हैं फ्रेश कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन आप लोगों को यहाँ पे शो कर रहा है और आप यहाँ पे क्लिक करके अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। कल रात को भी एक स्टूडेंट ने मेरे रजिस्ट्रेशन करा है। सो ये जो टेक्निकल ग्लिच है मेरे ख्याल से जो आया है वो थर्टी ऑफ मार्च इन्होंने पहले लास्ट डेट सेट करा था एलएलबी कोर्स के लिए, साथ में इन्होंने जो कोर्स की जो लास्ट डेट रखी थी एमबीए कोर्स के लिए, इस वजह से यहाँ पे आपको टेक्निकल ग्लिच देखने को मिल रहा है। थर्टी ऑफ अप्रैल तक मेरे ख्याल से आप लोग Application फॉर्म फिल कर पाएंगे एंड ऐसे कोई घबराने की जरूरत नहीं है। फ्रेश कैंडिडेट का रजिस्ट्रेशन का जो ऑप्शन है वो ओपन हो गया है। सो आप अपना Application फॉर्म फिल करिए, बाकी आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, thank you so much.